Hello friends, kitchen by Snehal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ idli batter की रेसिपी, जो कि हम idli rava के साथ बनाएंगे। जनरली idli batter बनाने के लिए हम क्या करते हैं ना कि दाल और चावल भिगा के idli का बैटर बनाते हैं, पर idli rava से idli batter बनाने की जो विधि है वो थोड़ी सी डिफरेंट है, जिसके सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आज आपको इस वीडियो में दूंगी। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। आपने कभी अगर उडुपी रेस्टोरेंट में idli खाई होगी तो बहुत ही सॉफ्ट, स्पॉन्जी और फुली फुली idli जैसी बनती है। बिल्कुल उसी तरह से आप इस बैटर से बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे idli बना के घर पे ही तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी के लिए। idli batter बनाने के लिए सबसे पहले मिक्सिंग बाउल में हम idli rava का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे ये राइस रवा होता है, एक स्पेशल टाइप के पैराबॉयल राइस से बना हुआ, जो कि सिर्फ idli के लिए यूज़ किया जाता है। आपको ये जो रवा है आसानी से मार्केट में अवेलेबल होता है। तो यहाँ पे ये ढाई कटोरी idli rava का यूज़ किया है मैंने। इस तरह से कटोरी का माप लिया है मैंने यहाँ पे। आप जिस भी कटोरी या कप से मेजरमेंट रख रहे हैं उसी कटोरी या कप से सारे मेजरमेंट को आप रखें। तो यहाँ पे ये ढाई कप idli rava डाल दिया है मैंने। अब हम क्या करेंगे, idli rava को अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पे इसमें हमने पानी डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे सेटल डाउन होने देंगे रवा को। आप इसे तुरंत ही वॉश ना करें, नहीं तो क्या होगा कि पानी के साथ ये रवा भी बह जाएगा। तो यहाँ पे आपको पाँच मिनट का पेशेंस रखना होगा। पाँच मिनट के बाद ये जैसे ही सेटल डाउन हो जाए नीचे, इसके ऊपर वाला जो पानी है इसे हम निथार लेंगे। तो यहाँ पे ये पानी जो है ऊपर का, इसे अच्छी तरह से निकाल ले आप। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक बार idli rava को वॉश कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे भिगो लेंगे। तो इसे भिगोने के लिए हमें इसका दुगना पानी का इस्तेमाल करना है। तो जैसे मैंने ढाई कटोरी idli rava का यूज़ किया है, तो मैं यहाँ पे पाँच कटोरी पानी का यूज़ करूँगी इसे भिगाने के लिए। अब हम इसे ढक्कन रख के तीन घंटे के लिए भीगने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अब हम क्या करेंगे, एक दूसरा मिक्सिंग बाउल लेंगे, उसमें हम एक कटोरी उड़द की दाल डाल देंगे। तो जिस कटोरी से मैंने रवा का मेजरमेंट किया था उसी कटोरी से आप दाल का भी मेजरमेंट रखें। इस दाल को हम तीन से चार बार पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, दाल को मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे भिगो लेंगे। तो इसे भिगोने के लिए हमें दुगना पानी का यूज़ करना पड़ेगा, जिस तरह से हमने रवा के लिए यूज़ किया है। तो यहाँ पे तकरीबन दो कप के करीब मैंने पानी का इस्तेमाल किया है इसे भिगोने के लिए। अब हम क्या करेंगे, एक चौथाई कप पोहे को अच्छी तरह से धो के तैयार कर लेंगे। तो पोहा को एक दो बार पानी से अच्छी तरह से धो ले और इस धुले हुए पोहा को हम इस दाल के साथ ही भिगो लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पोहा को मैंने दाल वाले बर्तन में ही ट्रांसफ़र कर दिया है। यहीं पे अब हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच मेथी दाना। तो यहाँ पे एक छोटा चम्मच मेथी दाना इसी के साथ डाल दे। और अब हम क्या करेंगे, इसे ढक्कन रख के तीन घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे तीन घंटे हो चुके हैं। एक बार हम ढक्कन हटा के दाल को सबसे पहले चेक कर लेते हैं कि हमारी जो दाल है वो भीगी है या नहीं। तो आप देख सकते हैं हमारी दाल जो है बहुत ही आसानी से टूट रही है और बहुत ही अच्छी तरह से भीग के तैयार हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इसका एक्सेस पानी निकाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे मिक्सर का एक ब्लेंडिंग जार ले लिया है मैंने। इस ब्लेंडिंग जार में हम इस दाल, पोहा और मेथी वाले मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर देंगे।
तो यहाँ पे ये दाल पोहा और मेथी यहाँ पे डाल दे इसमें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मिक्सर जार में मैंने यहाँ पे ये दाल को निकाल दिया है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे तो तकरीबन एक कटोरी के करीब यहाँ पे पानी का यूज़ करें और ब्लेंडिंग जार का ढक्कन लगा के हमें इसकी बहुत ही स्मूथ पेस्ट बना लेनी है। आप चाहे तो एक से डेढ़ कटोरी के करीब यहाँ पे पानी का यूज़ कर सकते हैं दाल को ग्राइंड करने के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो दाल है काफ़ी अच्छी कंसिस्टेंसी में बहुत ही फ्लफ़ी और स्मूथ ग्राइंड होकर तैयार हो गई है। बिल्कुल इसी तरह से हमें दाल का टेक्सचर चाहिए। अब ये हमारा दाल वाला मिक्सचर जो है वो परफेक्ट है या नहीं, इसे चेक करने के लिए हम क्या करेंगे कि एक बाउल में थोड़ा सा पानी ले लेंगे और ये जो दाल वाला मिक्सचर है इसका थोड़ा सा पोर्शन इस पानी में डाल के देखें। तो ये देखिए यहाँ पे ये पानी में ये थोड़ा सा पोर्शन डाला मैंने और इस तरह से ये जो बैटर है अगर फ्लोट हो रहा है तो आप समझ जाइए कि आपका जो बैटर है एकदम परफेक्ट रेडी है idli के लिए। अब हम चलते हैं हमारे idli rava की तरफ। तो idli rava भी काफ़ी अच्छी तरह से भीग के तैयार है। तो इसके ऊपर वाला जो सेटल पानी है इसे हम अच्छी तरह से निकाल लेंगे। जितना वाटर आप यहाँ पे ड्रेन कर सकते हैं उतना आप ड्रेन कर ले। idli rava का पानी ड्रेन करते समय आप रवा को डिस्टर्ब ना करें, नहीं तो रवा जो है वो पानी के साथ बह जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे idli rava का जो पानी है वो पूरा ड्रेन कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक बड़े बर्तन में ये idli rava को ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ये बड़े मिक्सिंग बाउल में idli rava को ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, ये हमने ग्राइंड करके रखी हुई दाल पोहा वाला जो मिक्सचर है इस मिक्सचर को भी हम सेम बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। और ये देखिए आप देख सकते हैं मैंने ये दाल और पोहा वाला जो मिक्सचर है इसे इसमें डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। तो सबसे पहले हमें रवा और दाल वाले जो मिक्सचर है इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। तो आप देख सकते हैं इसे इस तरह से मिलाते जाए और उसके बाद हम क्या करेंगे, एक डायरेक्शन में इसे इस तरह से फेंटते जाएंगे ताकि इसमें एयर फॉर्मेशन होगा और जो idli हमारी जो है वो और भी सॉफ्ट, फ्लफ़ी और हल्की फुल्की बनेगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो हमारा बैटर है इसमें मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड किया है एडिशनली, और इसकी कंसिस्टेंसी ये नीचे गिरते समय ये जो वी शेप आ रहा है ना, बिल्कुल इसी टाइप की कंसिस्टेंसी हमें idli batter के लिए चाहिए। एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है ये। तो अब हम क्या करेंगे, बैटर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे किसी भी गर्म जगह पे आप फर्मेंट होने के लिए रख दें बारह घंटे के लिए, या फिर ओवरनाइट इसे छोड़ दें। तकरीबन ओवरनाइट मैंने इस मिक्सचर को रखा है और आप देख सकते हैं कि हमारा जो मिक्सचर है बहुत ही अच्छी तरह से फर्मेंट होके तैयार हो गया है। तो ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से ये बैटर जो है फर्मेंट हो चुका है। एकदम परफेक्ट बना है हमारा ये बैटर और एकदम परफेक्टली फर्मेंट हुआ है। तो यहाँ पे ये जाहिर सी बात है कि ये जो बैटर से जो idli बनेगी वो एकदम परफेक्ट, सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेगी। तो जितना बैटर आपको चाहिए उतना आप एक मिक्सिंग बाउल में निकाल ले, इसमें नमक डाल के इसकी idli बना ले और बाकी के बैटर को आप एयरटाइट कंटेनर में रख के फ्रिज में रख के तकरीबन पाँच से सात दिन तक यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो idli है मैंने सेम बैटर से बना के तैयार की है और आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी idli हमारी यहाँ पे बन के तैयार हुई है, बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनी है। एक idli मैं आपको तोड़ के बताती हूँ इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी है ये। आप इसी तरह से इस बैटर से बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी idli घर पे बना के तैयार कर सकते हैं।